जी हाँ, स्वागत है आपका। तो ऐसे अभ्यर्थी जो Physical Education, CTET, TET और SUPER TET की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए ये मनोविज्ञान बेहद महत्वपूर्ण है। इसके पिछले वीडियो में अब तक एक सौ चौरासी अति महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम प्रैक्टिस कर चुके हैं। अगर वो वीडियो आपने मिस किया है तो उन तमाम महत्वपूर्ण प्रश्नों पर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इस वीडियो में प्रश्न नंबर 185 से, सामान्य भाषा में संज्ञान का अर्थ क्या है? जी बताएँ, सामान्य भाषा में संज्ञान का अर्थ क्या है, यही बताना है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? जानना, यानी जानकारी। संज्ञान का मतलब वह ज्ञान जो पहले से संगठित हो। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर 186 है, शिशुओं में सर्वप्रथम दृष्टिगोचर होने वाला संवेग कौन सा है? शिशुओं में सर्वप्रथम कौन सा संवेग दृष्टिगोचर होता है? तो सही जवाब क्या होगा? सामान्य उत्तेजना, राइट। चलिए, चिंतन तथा तर्क का क्या उद्देश्य है? चिंतन क्यों किया जाता है, तर्क क्या किया जाता है, इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य यह है कि समस्या का समाधान करना। प्रश्न नंबर 188, रॉस के अनुसार संवेग कितने प्रकार के होते हैं? रॉस के अनुसार संवेग कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट, शिशु प्रेम और क्रोध में अंतर करने लगता है कितने वर्ष में? शिशु प्रेम और क्रोध में अंतर करने लगता है ये छः माह में, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, बालकों में कुल कितने प्रकार के संवेग पाए जाते हैं? बताइए, बालकों में कुल कितने प्रकार के संवेग पाए जाते हैं? तो चौदह प्रकार के संवेग पाए जाते हैं। और नेक्स्ट है, शिशु में सर्वप्रथम दृष्टिगोचर होने वाला संवेग कौन सा है? तो वही फिर से आ गया क्वेश्चन, रिपीट हुआ है, कोई बात नहीं, अगर रिपीट हो रहा है तो कोई बात नहीं है, ठीक है। सामान्य उत्तेजना, शिशु में सर्वप्रथम दृष्टिगोचर होने लगता है सामान्य उत्तेजना, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी अनुक्रिया के बार-बार घटित होने की संभावना का बढ़ना ये क्या कहलाता है? सही जवाब क्या होगा? पुनर्बलन, राइट। चलिए प्रश्न नंबर एक सौ तिरानवे है कि स्मिथ ने शिक्षण की त्रिध्रुवीय प्रक्रिया में किसको कार्यवाहक माना है? स्मिथ ने शिक्षण की त्रिध्रुवीय प्रक्रिया में किसको कार्यवाहक माना है? सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा शिक्षक को, राइट। चलिए एक सौ चौरानवे है, सीखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण घटक कौन है? सीखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण घटक क्या है? शिक्षक और सिखाने वाला, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक और शिक्षार्थी के मध्य संबंध कैसा होना चाहिए? शिक्षक और विद्यार्थियों के मध्य कैसा संबंध होना चाहिए? तो सही जवाब क्या हो जाएगा? स्नेह होना चाहिए, विश्वास होना चाहिए और सम्मान का संबंध होना चाहिए, ठीक। बिना इसके आप सीख नहीं सकते। प्रश्न नंबर एक सौ छियानवे है, शिक्षण कुशलता से संबंधित है।
शिक्षण कुशलता से संबंधित है, क्या है? श्यामपट्ट पर लिखना, प्रश्न हल करना और ये प्रश्न पूछना, यह शिक्षण की कुशलता से संबंधित है, यह शिक्षण के स्किल है। ठीक, नेक्स्ट है प्रश्न नंबर एक सौ सत्तानवे, पाठ्यक्रम शिक्षण के के कौन से चर में आता है? क्वेश्चन फिर से समझ लीजिए, जो पाठ्यक्रम है वो शिक्षण के कौन से चर में आता है, ठीक है ना। जैसे मध्यस्थ चर में है कि उपोस्थ चर में है, तो ये मध्यस्थ चर में आता है। क्लियर। चलिए एक सौ अट्ठानवे, चिंतन के प्रकार कौन कौन से हैं? चिंतन के प्रकार बताइए। तो चिंतन होता प्रत्यक्षात्मक, कल्पनात्मक और प्रत्यात्मक चिंतन, ठीक है ना। ये चिंतन के प्रकार हैं, इतने प्रकार से चिंतन किया जाता है। एक सौ निन्यानवे है, गणित और विज्ञान सीखने में प्रायः प्रयोग होता है, किस विधि का प्रयोग किया जाता है? गणित और विज्ञान सीखने में प्रायः किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो प्रयत्न और भूल सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है, प्रयास और त्रुटि सिद्धांत, ठीक है ना। नेक्स्ट, मनोविज्ञान के जनक कौन है? बताएं, मनोविज्ञान के जनक कौन है? तो सही जवाब हो जाएगा अरस्तु। ठीक, नेक्स्ट है, रिपब्लिक पुस्तक के लेखक का नाम बताना है। सही जवाब प्लेटो। सीखने का हृदय यानी हार्ट लर्निंग कहा गया है, सीखने का हृदय किसको कहा जाता है? तो अभिप्रेरणा को सीखने का हृदय कहा गया है। और ईमेल जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? ईमेल पुस्तक के लेखक कौन है? सही जवाब रूसो। संज्ञानवादी पद्धति के जनक कौन है? बताइए। सही जवाब जीन पियाजे और ब्रूनर। राइट, नेक्स्ट पॉइंट, अधिगम का कारक है, ठीक है ना। अधिगम का कारक कौन कौन सा है? क्या किया जाए जिससे अधिगम ज़्यादा होगा? तो अधिगम का कारक है अभिप्रेरणा, ध्यान और रुचि, इसके बिना अधिगम नहीं हो सकता है। प्रश्न नंबर 206 है कि लैटिन शब्द साइको का अर्थ क्या है? लैटिन शब्द साइको का अर्थ क्या है? आत्मा। जनतंत्रीय शिक्षा का सबसे बड़ा व्याख्याता किसे माना जाता है? सही जवाब क्या होगा? सही जवाब हो जाएगा जॉन ड्यूवी। ठीक है, बुद्धि लब्धि किसके समान होती है? तो बुद्धि लब्धि जो समान होती है वो मानसिक आयु प्लस वास्तविक आयु गुणे सौ इसके बराबर होती है। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर 209, गेस्टाल्टवाद का जन्मदाता किसे माना जाता है? सही जवाब मैक्स वर्दाइमर को। नेक्स्ट 210, प्रेरक संप्रदाय के प्रतिपादक हैं कौन? मैकडूगल। भाटिया बैटरी परीक्षण निर्माण किस वर्ष में किया गया?
सही जवाब 1955 में किया गया था और सीएम भाटिया के द्वारा किया गया था। प्रश्न नंबर 212 है कि बाल अध्ययन विकास में किस मनोवैज्ञानिक ने पुरस्कार को महत्व दिया है? सही जवाब थॉर्नडाइक ने भी महत्व दिया है, पावलोव ने भी दिया है और स्किनर ने भी दिया है। क्वेश्चन नंबर 213 अल्बर्ट बंडूरा किस सिद्धांत से संबंधित है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किसी और ने नहीं किया था, अल्बर्ट बंडूरा ने ही किया था। और भी महत्वपूर्ण प्रश्नों पर प्रैक्टिस इसके नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।